आइडिया वीडियो कक्षा एक और दो के बच्चों की मातां के लिए नमस्ते आज की मिटिंग में आप सबी का स्वागत है आशा है आपको पिछले हपते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं पिछले हपते की शब्द बताना गतिविधी और कक्षा एक और दो की वरक्षीट एवें प्लांट वाल हैंगिंग इस वीडियो पर आपके अनुभव जरूर बताएं अब साथ लाई हुई वरक्षीट हाथ में पकड़कर फोटो खिशते हैं तब तक वीडियो पॉज करते हैं हमारी इस गतिविधी का नाम है करके देखते हैं सभी माताई एक रेखा में बैठें उनके पास एक बेलन और एक समान कंगन हो प्रत्यक माता को अपने एक हाथ में बेलन लेकर हाथ पीछे रखना है अग लीडर माता द्वारा एक, दो, तीन बोलने पर प्रत्यक माता दूसरे हाथ से बेलन में एक, एक कंगन डालेगी तै किये गए समय में जो माता सबसे ज्यादा कंगन बेलन में डालेगी वह विजयता होगी यह गतिविधी होने तक वीडियो यहां पॉस करते हैं आशा है यह गतिविधी सभी माताओं ने आनंद के साथ की होगी अब आगे की गतिविधी देखते हैं जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं हमारा चहरा दातों की वजह से सुन्दर दिखता है ना आईए दातों को मजबूत रखने के लिए ब्रश करना क्यूं जरूरी है वह समझते हैं किया क्या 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 क जब्ली उफपर नीचे ब्रॉचू गोल गूमा दे हर और बॉचू आरे जर्म्स करदे नश्ट गोंतल से आतफर चारे जर्म्स कर सारे चेया क्या RD तूने क्या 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 Pat acontecे रहें डातो को सभर एक बॉप की तनु सहे मफ क्या क्या ब्रश करना है बेटा हर सूब शाम, दातों कुर रहेगा हमेशा आराम, सिर्फ कुल्ला करने से न होगा काप, भी तो ब्रश करना है बेटा हर सूब शाम, दातों कुर रहेगा हमेशा आराम, दातों कुर रहेगा हमेशा आराम, दातों कुर रहेगा हमेशा आराम, दातों की इस वीडियो का फाइदा आपको कैसे हो सकता है सब ही माताएं बारी-बारी से समू में बताएं चलिए अब आगे की गतिविती देखते हैं जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएं हमारे आसपास कौन सी चीजें नीले रंग की है उनके नाम काम बताते हुए चित्र निकाल कर उसमें नीला रंग भरें इसके साथ ही कक्षा एक की चित्र देख कर सही शब्द लिखना और दो की अनुछेत पढ़कर सवालों के जवाब लिखने की वरक्षीट घर में बच्चों के साथ पूरी करें क्या बच्चे ने बताई हुई गतिविधी और वरक्षीट करने में आनंद लिया यह अनुभव हमारे साथ अवश्य साजा करें आज की गतिविधियां यहां पर समाप्त हो रही हैं ऐसे ही और नई जानकारियों और गतिविधियों के साथ अगले हफ्ते फिर मिलते हैं तब तक के लिए अपना वबच्चों का खयाल रखें धन्यवाद